नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RKM Study Centre पे। तो दोस्तों ये हमारा jharkhand b.Ed entrance exam के लिए क्लास नंबर 21 है और आज के इस क्लास में हम लोग टीचिंग एप्टीट्यूड का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पिछड़े बालक के बारे में जानने वाले हैं। पिछड़े बालक यानी कि बैकवर्ड चिल्ड्रेन, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है। दोस्तों यह जो टॉपिक है वो आपका व्यक्तिक भेद के अंतर्गत आने वाली एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, इसीलिए आपको जब इस टॉपिक को जरूर पढ़ना होगा। ठीक है, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं इसके अर्थ के बारे में कि पिछड़े बालक का क्या अर्थ होता है, उसके अलावा पिछड़ेपन का क्या-क्या कारण होती है, शैक्षिक पिछड़ेपन के निवारण हेतु कौन-कौन से उपाय किए गए हैं, उसके अलावा यहाँ पे उनके लिए कौन-कौन सी शिक्षा व्यवस्था की गई है, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे हम लोग डिटेल से बात करने वाले हैं। यहाँ से अगर कोई प्रश्न आपका एग्जाम में बनेगा तो जितना हम आपको आज के इस क्लास में बताने वाले हैं इसी के अंतर्गत आपका प्रश्न जो है वो आने वाला है। ठीक है, तो क्लास को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि पिछड़े बालक यानी कि बैकवर्ड चिल्ड्रेन का अर्थ क्या होता है, इसका मीनिंग जो है वो क्या होता है। शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से पिछड़े बालक वे बालक कहलाते हैं जो अपने ही समान आयु वर्ग के बालक के समान शैक्षिक क्षेत्र में प्रगति नहीं कर पाते हैं, बल्कि शैक्षिक उपलब्धि में पीछे रह जाते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट्स को हम लोग क्या कहेंगे, पिछड़े बालक के नाम से जाना जाता है। ठीक है, यानी कि उनका आयु मान लीजिए कि 10 साल है, लेकिन वो 10 साल के बराबर जो है वो काम नहीं करते हैं। ठीक है, अगर हम लोग दूसरे स्टूडेंट्स की तुलना में बात करें तो जो स्टूडेंट्स मान लीजिए कि यहाँ पे दो बालक खड़ा है, इसका भी आयु 10 वर्ष है और इसका भी आयु 10 वर्ष है, तो ये अपना काम जो है वो अच्छे से करता है। ठीक है, अपना जो काम है वो 10 क्लास के स्टैंडर्ड जो है वो करता है, लेकिन ये जो बालक है वो आपका 10वीं क्लास के स्टैंडर्ड जो है वो काम नहीं करता है, तो ये आपका यहाँ पे पिछड़े बालक के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे इसको जो है वो कुछ महत्वपूर्ण विद्वानों के द्वारा कह सकते हैं या फिर मनोवैज्ञानिकों के द्वारा जो है वो अपने शब्दों में डिफाइन किया गया है। जैसे कि सिरिल बर्ट के अनुसार पिछड़ा बालक वह है जो अपने विद्यालय जीवन में अपनी कक्षा के नीचे की कक्षा के कार्यों को करने में सक्षम ना हो तथा जिसकी शैक्षिक निष्पत्ति 85 से कम हो। ठीक है, जिस तरह आप लोग आईक्यू पढ़े होंगे इंटेलिजेंस कोशिएंट, उसी तरह एक होता है अचीवमेंट कोशिएंट, जिसको एक्यू शॉर्ट नाम से जाना जाता है। तो सिरिल बर्ट का कहना था कि जिनकी आईक्यू जो है 85 से कम हो वो आपका पिछड़ा बालक के अंतर्गत आ जाएगा। और एक स्टेटमेंट यहाँ पे आपका है, दोनों सेम स्टेटमेंट है, साथ में आपको पूछा जा सकता है कि जो अपने विद्यालय जीवन में अपनी कक्षा के नीचे की कक्षा के कार्यों को करने में सक्षम ना हो। मान लीजिए कि कोई बालक आपका 10वां क्लास में पढ़ रहा हो, लेकिन अगर उसको 8वां क्लास का भी कोई काम दे दिया जाए तो वो नहीं कर पाता हो, तो ऐसे बालक को हम लोग जो है वो यहाँ पे पिछड़े बालक के अंतर्गत रखेंगे। और ये जो कथन है वो आपका सिरिल बर्ट का कहना था।
नेक्स्ट जो पॉइंट है आपका, उदाहरण यहाँ पे दिया गया है, जो मैंने आपको बताया है वही उदाहरण यहाँ पे एज इट इज दिया गया है, ठीक है। सुनील के मतानुसार, सुनील एक नया आपका वैज्ञानिक है, मनोवैज्ञानिक का नाम है। इसका कहना है कि पिछड़ा बालक वह है जो अपनी आयु के अन्य विद्यार्थियों की तुलना में उल्लेखनीय शैक्षणिक मंदता का प्रदर्शन करता है, ठीक है। शैक्षणिक मंदता कहने का मतलब है कि शैक्षणिक जो तरीका है कह सकते हैं, शैक्षणिक जो क्षेत्र है उसमें जो है वो बहुत धीरे धीरे काम करता है। तो ये दो डिफिनेशन आपको यहाँ पे याद करना है, इसका अर्थ हो गया। और ये जो दो डिफिनेशन मैंने आपको बताया है, आपको एज इट इज जो है उसको याद कर लेना है, क्योंकि इसको जो है एज इट इज एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं कि पिछड़ेपन का प्रकार क्या होता है, टाइप्स ऑफ बैकवर्डनेस। तो सामान्यतः शैक्षिक रूप से पिछड़े बालक के दो प्रकार का पिछड़ापन माना जाता है। एक होता है आपका सामान्य पिछड़ापन, दूसरा होता है विशिष्ट पिछड़ापन। सामान्य पिछड़ापन किसे कहते हैं? सामान्य पिछड़ापन से अभिप्राय है बालक अपनी सामान्य आयु अनुसार जिस कक्षा में होना चाहिए उस कक्षा के सभी विषयों में उसकी शैक्षिक उपलब्धि निम्न हो, ठीक है। अतः सभी विषयों में वह पिछड़ा हुआ हो तो वह उसका सामान्य पिछड़ापन कहलाएगा, ठीक है। मान लीजिए कि कोई स्टूडेंट है, कोई विद्यार्थी है जो क्लास दस में पढ़ता है और अगर क्लास दस में लगभग मान लीजिए कि पाँच चैप्टर पढ़ता है, पाँच सब्जेक्ट पढ़ता है, ठीक है, पाँच विषय पढ़ता है, तो अगर ये जो विद्यार्थी है इन पाँचों सब्जेक्ट में, ठीक है, पाँचों विषय में पीछे है, ठीक है, कह सकते हैं कि कमजोर है, तो उसको हम लोग यहाँ पे जनरल बैकवर्डनेस यानी कि सामान्य पिछड़ापन कहेंगे। लेकिन यही विद्यार्थी अगर इन पांचों सब्जेक्ट में से कोई दो सब्जेक्ट में कमजोर है, तीन सब्जेक्ट में तेज है, या फिर दो सब्जेक्ट में तेज है, तीन में कमजोर है, तो इस तरह का जो है वो यहाँ पे अगर डिफरेंस देखा जाता है तो ये वो यहाँ पे जो विशिष्ट पिछड़ापन के नाम से जाना जाएगा। तो ये हम लोगों ने सामान्य पिछड़ापन देख लिया। थोड़ा सा जानते हैं विशिष्ट पिछड़ापन किसे कहते हैं, स्पेसिफिक बैकवर्डनेस। इससे अभिप्राय है जब बालक अपने निश्चित आयु अनुसार कक्षा के किसी एक अथवा दो विषयों में पिछड़ा हुआ है या उसका पीछे विशिष्ट जो है वो पिछड़ापन कहलाएगा। तो जैसा मैंने आपको बताया वही यहाँ पे दिया गया है। अब इसका रीजन क्या है, ठीक है, काउजेज क्या है, पिछड़ेपन के क्या क्या कारण हो सकते हैं, क्यों बालक जो है पिछड़ जाता है। तो यद्यपि शैक्षिक पिछड़ेपन के अनेक कारण संभावित है, किंतु इनमें से कुछ कारक ऐसे हैं जो बालक में शैक्षिक पिछड़ापन उत्पन्न कर देते हैं। यह कारक निम्नलिखित है कहा जा सकता है। जैसे कि पहला जो रीजन है वो हो सकता है कि बालक की बुद्धिलब्धि का कम होना, यानी कि बालक का जो आईक्यू है, आईक्यू लेवल है, इंटेलिजेंस क्वोशेंट जो लेवल है वो यहाँ पे कम होना, अथवा बालक का मानसिक रूप से मंद होना। सामान्यतः पिछड़े बालक की बुद्धिलब्धि जो है वो आईक्यू पचासी से कम होती है, परंतु यह आवश्यक नहीं है कि सदैव ही ऐसा हो। तो पहला रीजन क्या है दोस्तों, पहला रीजन हो सकता है आपका कि उनका आईक्यू कम होना। दूसरा जो रीजन है वो है आपका बालक में शारीरिक दोष का होना, जैसे कि दृष्टि दोष, श्रवण दोष, निर्बलता, विकलांगता आदि। यह सब दोष होने के कारण वो भी पिछड़ सकते हैं, ठीक है, पिछड़ापन वहाँ पे पाया जा सकता है। तीसरा जो रीजन है वो है आपका शारीरिक रोग।
ठीक है, का सदैव अवस्थ रहना, अस्वस्थ रहना, टीबी, पाचन शक्ति, सिर में दर्द रहना, तो ये भी एक वजह हो सकती है। तीन, तीसरा ये वजह थी आपका। चौथा जो रीजन है वो आपका संवेगात्मक अस्थिरता, अर्थात बालक संवेगात्मक रूप से संतुलित ना हो, वह वातावरण के साथ किन्हीं कारणवश जो है वो समायोजन ना लाता हो, ठीक है, समायोजन जो है उसमें हम कह सकते हैं कि एडजस्टमेंट जो है वो समायोजन नहीं हो, तो ये भी एक रीजन जो है वो आपका हो सकता है। नेक्स्ट जो आपका कारक है, कारण है, वो है आपका परिवार में कलह की स्थिति। अगर जनरली ये भी देखा जाता है कि कोई बालक है, उसके घर में हमेशा जो है वो लड़ाई झगड़ा होते रहता है, तो उस बालक का भी बुद्धि जो है वो कुछ उसी के अकॉर्डिंग हो जाता है, ठीक है, कमज़ोर हो जाता है, वो बालक जो है पिछड़ जाता है, ताकि एक कह सकते हैं कि एक तनाव उसके मन में हो जाता है। आगे देखिए कि बड़े परिवार में बच्चों की संख्या का अधिक होना, आर्थिक तंगी, पौष्टिक आहार का न मिलना, तो ये भी एक वजह हो सकती है, पारिवारिक कारक के अंतर्गत आ जाता है। नेक्स्ट है आपका विद्यालय का उचित शैक्षिक वातावरण का ना होना, तो ये भी आपका जरूरी है, विद्यालय का उचित शैक्षिक वातावरण का ना होना। विद्यालय भवन की अपर्याप्तता, गंदे संकीर्ण तथा शोरगुल वाले वातावरण में विद्यालय की स्थित स्थिति होना और सफाई आदि का ध्यान देना, ठीक है। तो विद्यालय जो है वो साफ सुथरा होना चाहिए, विद्यालय का जो स्थिति है वो शांत माहौल में होना चाहिए। इसलिए जनरली यह देखा जाता है कि विद्यालय जो है वो हमेशा शांत जगह पे बनाया जाता है, रोड के बहुत हट कर जो है वो अधिकांश जो है बनाए जाते हैं। अयोग्य तथा अपर्याप्त अध्यापक, नेक्स्ट जो रीजन है वो है आपका अयोग्य तथा अपर्याप्त अध्यापक। विद्यालय में योग्य शिक्षकों का ना होना, शिक्षकों का कक्षा शिक्षण कार्य में रुचि का ना लेना, शिक्षकों का अधिक अनुपस्थित रहना, अध्यापकों का अनुचित व्यवहार, अध्यापकों का व्यवहार छात्र के प्रति स्नेहमय न होना, यह भी आपका जो पिछड़ापन का एक कारण हो सकता है, राइट। और एक आपका यहाँ पे कारण है, जैसे कि कह सकते हैं कि पलायनशीलता विद्यार्थी का कक्षा शिक्षण अथवा कक्षा विषय में रुचि न होने के कारण अथवा बुरी संगत के कारण कक्षा तथा विद्यालय में से पलायन करना, विद्यालय में अधिक समय तक अनुपस्थित रहना, तो ये भी बहुत अच्छा रीजन आपका होता है कि बहुत से विद्यार्थी क्या करते हैं, अनुपस्थित रहते हैं, या फिर हमेशा देखा जाता है कि बहुत सारे विद्यार्थी जो है वो एक स्कूल से दूसरे स्कूल में हमेशा पलायन करते रहते हैं, तो वहाँ पर भी उसका पिछड़ापन का यह एक प्रमुख कारण हो सकता है। इसके अलावा एक और है कि घरेलू कार्यों अथवा परिवार के व्यवसाय में संलग्न रहना, ठीक है। तो अगर कोई विद्यार्थी जो है वो अपने घरेलू कार्य में या फिर परिवार के कोई बिजनेस है, व्यवसाय है, तो उसमें अगर वो व्यस्त रहता है तो उसी में उसका मन लगने लगता है, पढ़ाई के प्रति उसका रुचि जो है वो धीरे धीरे खत्म होने लगता है। तो ये भी यहाँ पे एक जो है वो वजह है, एक कारण है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ हम लोगों ने महत्वपूर्ण कारणों के बारे में बात किया जिसके कारण पिछड़ापन जो है वो उत्पन्न होता है। अब देखिए शिक्षक शैक्षिक पिछड़ेपन के निवारण हेतु दूर करने के लिए क्या-क्या उपाय किए जा सकते हैं, ठीक है। अगर किसी के पास पिछड़ापन है, कोई बालक है जो कि पिछड़ापन से ग्रसित है तो उसके निवारण के लिए कौन कौन से उपाय किए जा सकते हैं। तो पिछड़े बालकों में उनके शैक्षिक पिछड़ेपन को दूर करने के उपाय करने चाहिए, करने हेतु निम्न उपाय करने चाहिए। जैसे कि कह सकते हैं, पहला है आपका बुद्धि परीक्षणों का प्रयोग कर बुद्धि स्तर को ज्ञात किया जाए। ठीक ठीक है, बुद्धि परीक्षणों का प्रयोग कर उनका आईक्यू लेवल को ज्ञात किया जाए। बालक के शारीरिक दोषों जैसे कि दृष्टि दोष, श्रवण दोष आदि को जांच कर निराकरण किया जाए, उनका जो है उपचार किया जाए। तीसरा है समय समय पर शारीरिक स्वास्थ्य की जांच की जाए, परिवार के वातावरण में सुधार लाया जाए, अभिभावकों से संपर्क कर उनका सहयोग लिया जाए, यदि आर्थिक कमी है तो आर्थिक सहायता प्रदान की जाए, विद्यालय का वातावरण स्वच्छ तथा शैक्षिक बनाया जाए, विद्यालय में पर्याप्त संख्या में योग्य अध्यापक हो, अध्यापकगण शिक्षण कार्य में रुचि लेने वाले हो तथा समय समय पर अध्यापन कार्य में दृश्य श्रवण सामग्रियों का प्रयोग किया जाए। तो यहाँ पे ये सब जो है वो उपाय है कुछ जिनको उपयोग करके जो है वो शैक्षिक पिछड़ेपन को दूर किया जा सकता है, उसको जो है उपचार किया जा सकता है। अब देखिए पिछड़े बालकों हेतु तो क्या शिक्षा व्यवस्था की जा सकती है, ठीक है, कौन कौन सी शिक्षा व्यवस्था को यहाँ पे किया जा सकता है। तो यदि बालकों में अस्थायी रूप से यानी कि अस्थायी परमानेंट जो है वो पिछड़ापन अगर नहीं है अथवा किन्हीं विशिष्ट पूर्व उल्लेखित कारणों के कारण सामान्य अथवा विशिष्ट पिछड़ापन है तो उपयुक्त उपायों को अपनाने से बालक में शैक्षिक पिछड़ेपन का निराकरण किया जा सकता है। यदि बालक में शैक्षिक पिछड़ापन गंभीर अथवा अस्थायी है तो ऐसे बालकों को निमित्त निम्न शैक्षिक व्यवस्था करनी चाहिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे पिछड़े बालकों का मनोवैज्ञानिक परीक्षण क्या करना चाहिए, पिछड़े जो बालक हैं उनका मनोवैज्ञानिक परीक्षण करना चाहिए। पिछड़े बालकों की मानसिक क्षमताओं, व्यक्तित्व, समायोजन, चिंता स्तर अथवा अन्य मनोवैज्ञानिक समस्याओं को ज्ञात करने हेतु मनोवैज्ञानिक परीक्षण किया जाए। साथ ही साथ बालक के वातावरण का भी अध्ययन किया जाए। तो ये आपका यहाँ पे पहला उपाय है। दूसरा कह सकते हैं नैदानिक परीक्षणों का उपयोग। पिछड़े बालकों के शैक्षिक कठिनाइयों अथवा विशिष्ट विषय में कठिनाई है तो नैदानिक परीक्षणों का प्रयोग कर उनकी शैक्षिक कठिनाइयाँ ज्ञात की जाए तथा पिछड़ेपन के कारण जो है वो सुनिश्चित किया जाए। तो ये आपका दूसरा जो है वो यहाँ पे कह सकते हैं कि उपाय है, ठीक है। दूसरा शिक्षा व्यवस्था है। तीसरा है आपका अतिरिक्त शिक्षण की व्यवस्था। अतिरिक्त शिक्षण की व्यवस्था पिछड़े बालकों को सामान्य कक्षा शिक्षण के अतिरिक्त विद्यालय में ही अतिरिक्त समय उपचारात्मक शिक्षण की व्यवस्था की जाए, ठीक है। यानी कि जो शिक्षण उनको सामान्य दिया जा रहा है उसके अलावा भी वहाँ पे अतिरिक्त शिक्षा की व्यवस्था किया जाए, जिससे क्या होगा कि पिछड़ापन यहाँ पे दूर किया जा सकता है। तो ये भी यहाँ पे एक उपाय है। उसके अलावा है विशिष्ट पाठ्यक्रम। पिछड़े बालकों के लिए ऐसे विशिष्ट पाठ्यक्रम तैयार किए जाए जिनमें पर्याप्त लचीलापन हो, प्रधानता रुचिकर हो तथा आकर्षक हो, इसके साथ ही पाठ्यक्रम समन्वय सिद्धांत पर आधारित हो, ठीक है, यानी कि स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे होनी चाहिए। अब है विशिष्ट शिक्षण प्राविधियों का प्रयोग। तो यहाँ पे कौन कौन सी जो है वो शिक्षण प्राविधियों का उपयोग किया जाता है, यानी कि कह सकते हो टीचिंग टेक्निक, ठीक है। कह सकते हैं कि पिछड़ापन को दूर करने के लिए कौन कौन सी जो है वो टीचिंग टेक्निक का यहाँ पे उपयोग किया जा सकता है।
तो पिछड़े बालक सामान्य शिक्षण विद्यार्थियों, ठीक है, सॉरी, पिछड़े बालक सामान्य शिक्षण विधियों से अधिक लाभान्वित नहीं हो पाते हैं। इनके लिए विशेष शिक्षण प्राविधियों की आवश्यकता होती है। ये कुछ प्रमुख प्राविधियां हैं, कुछ प्रमुख जो है वो कह सकते हैं टेक्निक है। ये शब्द आपको अगर समझ में नहीं आ रहा होगा तो इसका मतलब होता है टेक्निक, तरीका। तो पहला जो तरीका है वो आपका मूर्त से अमूर्त की ओर क्रिया प्रधान व प्रदर्शन विधि किया जाए। उसके अलावा दृश्य श्रव्य सामग्री का अधिक से अधिक उपयोग किया जाए, जैसे कि प्रोजेक्ट हो गया, टीवी हो गया, तो ये सब का अधिक से अधिक उपयोग किया जाए ताकि बच्चे को अच्छे से अच्छे अच्छे तरीके से जो है वो समझ में आए। उसके अलावा पाठ्य विषय विषय जो है वस्तु में की पुनरावृत्ति होना चाहिए, रिवीजन होना चाहिए, उचित तथा शीघ्र ही पृष्ठपोषण होना चाहिए, फीडबैक उनका बार बार जो है वो लेना चाहिए, जैसे कि एक सब्जेक्ट्स पढ़ा लिए या फिर एक चैप्टर पढ़ा लिए, उसके बाद वहाँ पे स्टूडेंट्स का जो है फीडबैक लेना चाहिए। सकारात्मक पुनर्बल पुनर्बलनों का प्रयोग होना चाहिए, व्यवहारिक व्यवहारिक ज्ञान पर अधिक बल देना चाहिए। तो यहाँ पे ये सब जो है वो कुछ टेक्निक थी, आपकी टीचिंग टेक्निक थी, जिसको उपयोग करके जो है वो पिछड़ापन को दूर किया जा सकता है। तो दोस्तों इस क्लास में इतना ही। I hope कि आपको जो है वो सभी चीज़ें समझ में आई होगी। इस क्लास में हम लोगों ने क्या जाना, सबसे पहले पिछड़े बालक के अर्थ के बारे में जाना, उसके बाद दो महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिकों के द्वारा इसके जो डिफिनेशन दिया गया है उसको जाना, ठीक है। उसके बाद पिछड़ापन कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, जनरल बैकवर्डनेस, स्पेसिफिक बैकवर्ड बैकवर्डनेस, ठीक है, सामान्य पिछड़ापन और विशिष्ट पिछड़ापन, इसको हम लोगों ने डिफाइन किया। उसके बाद हम लोगों ने जाना कि पिछड़ापन के क्या क्या कारण हो सकते हैं, ठीक है, किस कारण जो है पिछड़ापन आता है। उसके बाद हम लोगों ने जाना कि शैक्षिक पिछड़ेपन के निवारण हेतु कौन कौन से उपाय किए जाने चाहिए। उसके बाद हम लोगों ने विशिष्ट पाठ्यक्रम को देखा कि यहाँ पे जो है पिछड़ापन को दूर करने के लिए कौन कौन से विशिष्ट पाठ्यक्रम अपनाया जाए, या फिर कह सकते हैं कौन कौन से जो है वो टीचिंग टेक्निक को अपनाया जाए। तो दोस्तों I hope की क्लास आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप इस चैनल में नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसका Pdf आपको जो है वो टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं हुए होंगे तो ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है। यहाँ पे डेली जो है वो रेगुलर जो है वो आपका क्लास चलता है jharkhand b.Ed entrance exam से रिलेटेड, तो आप लोग जो ज्वाइन हो सकते हो चैनल के साथ। नहीं सब्सक्राइब किए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ।